सपा नेता ने लगवाए पीएम मोदी के पोस्टर, जो सिर्फ करे झूठा प्रचार, उखाड़ फेंको ऐसी सरकार। मोदी सरकार चुनाव के समय खुद के किए हुए वादे भूल सकती है, पेट्रोल डीजल के दामों में कमी लाने के वादों को भूल सकती है, लेकिन जनता और विपक्षी दल नहीं भूलते। ऐसे ही सरकार को उसके वादे याद दिलवाने के लिए लखनऊ शहर की सड़कों पर पोस्टर लगाए गए हैं। इन पोस्टरों पर लिखा है, याद है ना, बहुत हुई जनता पर पेट्रोल डीजल की मार, अब की बार मोदी सरकार। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री आईपी सिंह भाजपा के विज्ञापनों को लखनऊ के चारों ओर लगवा दिए हैं। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, जो सिर्फ करे झूठा प्रचार, उखाड़ फेंको ऐसी सरकार। भाजपा अपना ही महान विज्ञापन भूल ना जाए, इसलिए मैंने फिर से वो विज्ञापन लखनऊ शहर के चारों ओर लगवा दिए हैं। मेरा आप सभी से आग्रह है कि आप देश भर में इन होर्डिंग्स को लगवाएं और प्रधानमंत्री को उनके वादे याद दिलाएं। इसी के साथ उन्होंने इन पोस्टरों का वीडियो शेयर करते हुए लिखा, बहुत हुई जनता पर पेट्रोल डीजल की मार, अब की बार मोदी सरकार। याद है या भूल गए? क्या अपने ही विज्ञापनों को देखकर अब शर्म नहीं आ रही सरकार में बैठे लोगों को? क्या देश की जनता से माफी मांगेगी मोदी सरकार? कच्चा तेल जब सस्ता है तब पेट्रोल सबसे महंगा, यह है अच्छे दिन। हाल ही में देश भर में पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर सरकार से जमकर सवाल किए गए थे। फरवरी महीने में तो राजस्थान में पेट्रोल के दाम लगभग सौ रुपये प्रति लीटर हो गए थे। गौरतलब है कि प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके चलते विपक्ष सरकार पर हमलावर है। विपक्ष की ये घेराबंदी इसलिए भी अहम है कि आगामी वर्ष उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव है, जहां पर 403 विधानसभा सीटें हैं। भाजपा इस समय 309 सीटों पर काबिज है। सपा के उनपचास विधायक हैं तो वही बसपा के अठारह।